हेलो दोस्तों, financial information YouTube channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पे मैं stock market से रिलेटेड काफ़ी अपडेट लेके आता हूँ। इसी के तहत आज हम स्विंग ट्रेडिंग का स्टॉक देखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये स्टॉक आप देख सकते हैं, चारों पाँचों जो है ये अपने ही चैनल पे बताए गए हैं और सबकी यहाँ पे डेट है। तो एक बार चेक कर लेना कि इस डेट के बाद इनमें जो है कितने रिटर्न मिले हैं और क्या स्ट्रेटेजी रही है, क्योंकि इन्हीं में से मैं एक स्टॉक देने वाला हूँ आपको आज। तो उससे पहले जो है एक स्ट्रेटेजी जो है वो आप लोगों के साथ डिस्कस कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे एक स्ट्रेटेजी लगाई थी ये वाली। तो आपको जो है इन जो चार पांच स्टॉक है इनमें मिल जाएगा। ये जो है TWL, तो ये मैंने 21 अगस्त को दिया था और 21 अगस्त का आप कैंडल देख सकते हैं ये वाला। तो फ्रेंड्स 19 अगस्त का जो क्लोजिंग है, क्योंकि 20-21 की छुट्टी थी, 22 का नेक्स्ट कैंडल है। तो मैंने जो है संडे को ये दिया था अपडेट और उस टाइम ये क्लोजिंग था। तो 144 का क्लोजिंग था। और उसके बाद हाई की बात करें तो एक वीक में इसने 177 का हाई बनाया था। तो लगभग 30 से 35 रुपए के रिटर्न मिले थे। 140 के स्टॉक में अगर इतने रिटर्न मिलते हैं तो काफ़ी अच्छे रिटर्न रहते हैं। तो फ्रेंड्स ये स्ट्रेटेजी क्या थी कि यहाँ पे जैसे ही तीन चार ग्रीन कैंडल बनती है, उसके बाद छोटी रेड कैंडल बनती है और इसका क्लोजिंग है वो प्रीवियस ग्रीन कैंडल के आपके ऊपर रहता है। फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन में बताना है ये कौन सी स्ट्रेटेजी है। और इसके बाद जो है फिर आप देख सकते हैं कंटिन्यू है, ग्रीन कैंडल बनी है, यानी जैसे ही रेड बनेगी उसके बाद 10 से 12% ईजिली मिलेंगे आपको रिटर्न। तो फ्रेंड्स आज इसी के बेस पे फिर मैं एक स्टॉक लेके आया हूँ और ये स्टॉक यही स्टॉक है TWL। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ये जो है चार पांच ग्रीन कैंडल यहाँ पे दिखाई है और इसके बाद में ये लाइन मैंने ड्रॉ की है। तो इसके ऊपर अगर क्लोजिंग देता है, चाहे वो रेड कैंडल हो, तो आपको एंट्री ले लेनी है। और एंट्री कैसे ले लेनी है कि आपका जो जितना अमाउंट है उसके तीन पार्ट करने हैं, जैसा हर वीडियो में बोलता हूँ, और एक पार्ट यहाँ पे एंट्री ले लेंगे। और अगर रेड बनती भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसके ऊपर क्लोजिंग रहना चाहिए। और उसके बाद में आप देखना जो रिटर्न है आने वाले चार पाँच दिन में ही आपको अच्छे रिटर्न दिखाई देंगे। और फ्रेंड्स ये जो है ब्रेक नहीं होना चाहिए, यानी इसके नीचे क्लोजिंग नहीं होनी चाहिए। तो आप चाहें तो कल इसमें एंट्री ले सकते हैं एनालिसिस करके, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ से आप लोगों के साथ जो है ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो इसमें मैं डायरेक्ट आपको जो है बाई सेल की कोई सलाह नहीं दे रहा, जैसा कि डिस्क्लेमर में आपने देखा भी होगा। तो आपको थोड़ा एनालिसिस खुद करना है। मेरा जो व्यू है वो यही है कि यहाँ अगर रेड कैंडल बनती भी है कल के दिन तो इसमें जो है ज़बरदस्त तेज़ी आएगी और इसमें आपको इजीली 15 से 20% के रिटर्न मिलेंगे। तो फ्रेंड्स ये तीनों चारों स्टॉक जो मैंने बताए थे, तो एक बार खुद जो है इनको चेक करना कि जब मैंने बताए थे उसके 15 से 20 दिन के अंदर अंदर इनमें टारगेट अचीव हुए या नहीं हुए। ये चारों पांचों स्टॉक आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये देख, देख लीजिए, एरीज एग्रो हो गया और ये इंटरप्राइज वाला, सुवेन फार्मो वाला और TWL वाला। तो इनको एक बार चेक करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स इसी तरह की अपडेट लेके आता हूँ, ऑलमोस्ट हमारे टारगेट अचीव भी होते हैं। तो आज इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you friends.